Hello everyone, welcome to TET Buzzer Academy Abohar Punjab. मैं मिथुन इंदौरा आप सभी का स्वागत करता हूं TET BUZZER के इस प्लेटफॉर्म पर। जैसे कि साथियों, उसी क्रमानुसार को, उसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए हम जो है हिंदी साहित्य से भिन्न भिन्न कालों से, जैसे कि आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल से जो है आपके लिए जो हम एमसीक्यू लेकर आए हैं। ये एमसीक्यू आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। जैसा कि साथियों, हमने गत परीक्षाओं में हमने देखे कि बहुत से क्वेश्चन जो ऐसे हैं बार बार आ रहे हैं, या बहुत से जो क्वेश्चन जो हैं, जो प्रश्न हैं जो बहुत ही महत्वपूर्ण हैं हिंदी साहित्य में, जिन कवियों से वो लिए गए हैं, तो उनके क्या है कि हम बहुत ही जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है उन कवियों के जो प्रश्न हैं उनको हम आपसे जो है डिस्कस करते हैं इन एमसीक्यू के माध्यम से, ताकि आगामी आने वाली जो परीक्षाएं हैं आपकी Master Cadre से हैं या अन्य किसी हिंदी साहित्य की प्रतियोगिता से है, तो आपके लिए ये जो क्वेश्चन है काफ़ी जो सहायक हो सकते हैं आपके एग्जाम के लिए, आपकी परीक्षा के लिए। ठीक है, तो आप जो है इस लेक्चर को बड़े ही ध्यान से देखिएगा और इन प्रश्नों पर भी आप जो है विचार विमर्श किएगा और इनका जो उत्तर है आप अपने दिमाग में जो है अच्छी तरह से याद रखिएगा। ठीक है, तो आ चलते हैं हम हमारे इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए हिंदी साहित्य के जो है महत्वपूर्ण प्रश्नों की ओर। ठीक है, साथ ही साथ साथियों, अगर आप जो है घर बैठे हमसे जो है Master Cadre हिंदी की जो है ऑनलाइन कोचिंग लेना चाहते हैं तो आप जो है हमें इन नंबरों के माध्यम से आप हमें जो है संपर्क कर सकते हैं। ठीक है, और इसी के साथ आपने जो है एक आप बड़ा ही अच्छा काम कर सकते हैं, कह सकते हैं हम उसे जो है आपने उसमें क्या है कुछ नहीं करना कि आपने आपने करना क्या है। सबसे पहले आप क्या करें कि आप देखो हमारे पास हमने ये जानना है सबसे पहले तो कि Master Cadre जो 2022 में होने वाला है उसके आ, किस प्रकार की जो जो वैकेंसीज हैं हमारे पास हैं। पंजाबी की है 534, हिंदी 240 और एसएसटी 633 और इंग्लिश की 790। इन जो Master Cadre की आप ऑनलाइन कोचिंग हमसे लेना चाहते हैं तो आप जो हमारे TET BUZZER Academy जो है इस पर आप हमें इन्फॉर्म कर सकते हैं। इन नंबरों के माध्यम से, इन नंबरों के माध्यम से आप हमसे जो है संपर्क कर सकते हैं। ठीक है, उसके अलावा आप जो है क्या कर सकते हैं, आप ये, ये कर सकते हैं कि आप जो है आप हमारे WhatsApp free group free WhatsApp group का जो है आप हमारा हिस्सा बन सकते हैं। कैसे कि आपने सबसे सिंपल साधारण काम करना है कि आपने पहले तो अपना नेम, ठीक है, फिर आपने पेपर, जिस पेपर की आपने जो है हमसे ऑनलाइन कोचिंग लेनी है, ठीक है, फिर है सिटी यानी कि शहर या अपना गांव, या अगर आप किसी गांव से भी संबंधित हैं तो तब भी आप क्या है उस गांव से आप संबंध रख, रखते हैं तो तब भी आप जो है आपने क्या करना है, यही प्रोसीजर जो है नेम, पेपर, सिटी और अपना गांव, मेल या फीमेल जेंडर अपना टाइप कर कर आपने जो है इस नंबरों पर हमें मैसेज कर देना है। ठीक है, तो चलते हैं हम अपने हिंदी साहित्य की ओर, ठीक है, हिंदी साहित्य के महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की ओर, प्रश्नों की ओर, ठीक है। तो पहला, सबसे पहला जो हमारे पास हिंदी साहित्य में जो प्रश्न जो सामने हमारे सम्मुख है वो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल की दृष्टि में किस युग के लेखकों की दृष्टि व्याकरण नियमों पर अच्छी तरह नहीं जमी थी। तो किन की नहीं जमी थी? तो वो थे ए द्विवेदी युग, बी भारतेंदु युग, सी छायावाद युग या डी प्रगतिवाद युग। तो आचार्य रामचंद्र की दृष्टि में किस युग के लेखकों की जो व्याकरण नियम जो थे वो अच्छी तरह नहीं थे, वो थे भारतेंदु युग। तो बी ऑप्शन है साथियों हमारा भारतेंदु युग। भारतेंदु युग जो है, मैं आपको बता दूं, जो भारतेंदु युग है वो 1850 से लेकर 1900 तक माना जाता है, ठीक है जी, 1900 तक माना जाता है। और इसके साथ मैं आपको यह भी बता दूं कि भारतेंदु जी जो है उनका जन्म जो है, भारतेंदु जी का जो जन्म है वो लगभग 1850 से 1885 में उनका जो है देहवासन हुआ, यानी कि 35 वर्ष की आयु में वो जो है वो मृत्यु को प्राप्त हुए, ठीक है, 35 वर्ष की आयु में उनको मृत्यु को प्राप्त हुए थे। भारतेंदु युग युग में जो है सबसे बड़ी बात यह है कि पद्य में तो थी उस समय ब्रज भाषा और गद्य में थी खड़ी बोली, ठीक है, यानी कि खड़ी बोली जो है वो अभी तक जो है गद्य में थी, यानी कि ब्रज भाषा जो है खड़ी बोली के साथ चल रही थी, इनके साथ थी, यानी कि खड़ी बोली के साथ ही, ठीक है। तो भारतेंदु युग हमारा बिल्कुल राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारतेंदु का खड़ी बोली में रचित कविताओं का संग्रह किस नाम से है? तो वो किस नाम से है? देखो, ए फूलों का गुच्छा, बी प्रेम तरंग, सी प्रेम सरोवर या डी प्रेम माधुरी, ठीक है, माधुरा नहीं है यहाँ माधुरी आएगा, ठीक है, प्रेम माधुरी। तो भारतेंदु का जो खड़ी बोली में रचित कविताओं का संग्रह है वो है फूलों का गुच्छा। एक अन्य है दशरथ विलाप, ठीक है, दशरथ विलाप, ठीक है, ये इनका खड़ी बोली में है, ठीक है, ये इनका खड़ी बोली में माना जाता है। तो इस हिसाब से हमारा जो राइट आंसर है वो ए ऑप्शन है। तो फूलों का गुच्छा और दशरथ विलाप जो है वो खड़ी बोली में रचित कविताओं का संग्रह माना जाता है। चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इनमें कौन बाबरी पंथ से संबंधित नहीं है? तो कौन नहीं है बाबरी पंथ से संबंधित? ए बुल्ला साहेब, बी बुलाल साहेब, सी पलटू साहेब या डी संत साहेब। तो कौन है? तो इनमें से बावरी पंथ से संबंधित नहीं है? तो वो हमारे पास है सी ऑप्शन में पलटू साहेब। पलटू साहेब जो है वो बावरी पंथ से संबंध नहीं रखते, यानी कि वो बावरी संबंध से किसी प्रकार का उनका संबंध नहीं था या उनसे किसी प्रकार की कोई दीक्षा नहीं ली या कुछ भी संबंध नहीं था, तो वो थे हमारे पलटू साहेब, जो कि सी ऑप्शन में हमारे पास है। तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन आचार्य कवि नहीं है, यानी कि कौन से जो आचार्य हैं वो कवि नहीं माने जाते? तो ए केशवदास है, बी भिखारी दास है, सी चिंतामणि है, डी ब्रजवासी दास है। तो कौन है जो आचार्य कवि में नहीं है? तो आचार्य कवि में जो नहीं है वो है ब्रजवासी दास। ब्रजवासी दास जो है वो आचार्य कवि की गणना में नहीं आते। बाकी तीन जो है हमारे पास, केशवदास, भिखारी दास, चिंतामणि, ये तीनों के तीनों जो है आचार्य कवि के रूप में आते हैं, पर ब्रज ब्रजवासी दास नहीं आते। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने वाणी का डिक्टेटर किसे कहा? यानी कि वाणी का डिक्टेटर कह लीजिए, वाणी का तानाशाह कह लीजिए, ठीक है। तो ये किसने कहा था और किसे कहा? तो ये कहा था हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, जो कि हमारा प्रश्न के माध्यम से हमें मालूम है, वैसे भी हमें पता है, लेकिन हमें पूछा यह गया है कि किने कहा। तो ए में हमारे पास है कबीर दास जी, बी रैदास, सी दादू दयाल या डी नानक। तो कबीर को जो है इन्होंने वाणी का डिक्टेटर कहा। तो कबीर जो है वाणी के डिक्टेटर कहलाए किनके माध्यम से? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के माध्यम से। कबीर का जन्म कब हुआ? तो कबीर का जो जन्म है वो तेरह सौ अट्ठानवे में हुआ, ठीक है। कबीर की रचनाएं थी साखी, शब्द, रमैणी, ये तीन थी, और संपादित किया इसे धर्मदास ने, ठीक है। इनकी थी कबीर ग्रंथावली, कबीर ग्रंथावली जो कि श्याम सुंदर दास ने संपादित की, ठीक है। तो कबीर के बारे में हमने जाना। अब आते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी के बारे में। द्विवेदी जी जो थे, हजारी प्रसाद द्विवेदी जो जो थे, ये इनकी तीन रचनाएं हैं। हिंदी साहित्य की भूमिका, ठीक है, हिंदी साहित्य का उद्भव विकास, ठीक है, और हिंदी साहित्य का आदिकाल।
ठीक है, ये इनकी रचनाएं मानी जाती है। ठीक है, तो कबीर हमारा बिल्कुल राइट आंसर है। हम प्रश्न पर आते हैं, कबीर हमारा राइट आंसर है, तो ए ऑप्शन में हमारे पास कबीर है, तो ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हिंदी भाषा के मानकीकरण की दृष्टि से कौन सा युग स्वार्थिक महत्वपूर्ण युग था? हिंदीकरण, हिंदी जो भाषा थी उसका मानकीकरण किस किस दृष्टि से कौन सा युग जो हमें सबसे अधिक स्वार्थिक अधिक जो है महत्वपूर्ण युग था? तो ए भारतेंदु, बी द्विवेदी युग, सी छायावादी युग, डी प्रगतिवादी युग। तो कौन सा है वो? तो वो है द्विवेदी युग, क्योंकि द्विवेदी युग में क्या था साथियों, द्विवेदी युग जो है महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर है। ठीक है, महावीर प्रसाद द्विवेदी के युग, महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर है द्विवेदी युग। और द्विवेदी युग की जो पत्रिका थी वो थी सरस्वती, सरस्वती पत्रिका थी। ठीक है, महावीर प्रसाद द्विवेदी जो है उनकी जो पत्रिका थी वो थी सरस्वती, द्विवेदी युग पत्रिका थी, वो सरस्वती पत्रिका मानी जाती है। ठीक है, इसके अलावा द्विवेदी युग में जो है पद्य और गद्य दोनों में ही खड़ी बोली का उपयोग होने लगा। पद्य और गद्य दोनों में क्या हुआ, खड़ी बोली का उपयोग होने लगा था। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट। कुंदन को रंग फीको लागे झलके अति अंगनी चास गोराई, ये पंक्ति किसकी है? तो ये पंक्ति हमने जानी किसकी है, ए भूषण की है, बी बिहारी, सी देव और डी मतीराम। तो ये जो है कुंदन को रंग फीको लागे ये मतीराम की है। ठीक है, मतीराम की रचना है ललित ललाम। देव जो है उनकी है भाव विलास, बिहारी बिहारी सतसई सात सौ तेरह दोहे। भूषण, भूषण जो है ये रीतिकालीन कवि है, इनका जो भूषण जी का नाम है वो मूल नाम है घनश्याम। ठीक है, भूषण, भूषण, भूषण की रचनाएं हैं भूषण उल्लास, दूषण उल्लास, भूषण हजारा आदि इनकी रचनाएं मानी गई हैं। ज्ञान मार्गी शाखा के कवियों को किस नाम से पुकारा जाता है? ए सिद्ध कवि, ना बी नाथ कवि, सी भक्त कवि या डी संत कवि। तो ज्ञान मार्गी शाखा के जो कवि हैं उसे किस नाम से पुकारा जाता है? तो उन्हें पुकारा जाता है संत कवि। ठीक है, उन्हें पुकारा जाता है संत कवि। तो संत कवि पुकारा जाता है ज्ञान मार्गी शाखा के। प्रतिनिधि कवि कौन है?
प्रतिनिधि कवि है कबीर, कबीरदास। कबीरदास जो है वो प्रतिनिधि कवि माने जाते हैं, संत कवि। ठीक है, चलते आगे। निम्नलिखित कवियों का सही अनुक्रम क्या है? तो निम्नलिखित कवियों का सही अनुक्रम क्या है? पद्माकर, बिहारी, चिंतामणि, केशवदास, बिहारी, पद्माकर, केशवदास, चिंतामणि, चिंतामणि, केशवदास, बिहारी, पद्माकर, केशवदास, चिंतामणि, बिहारी और पद्माकर। तो सबसे पहले हमारे पास आते हैं केशवदास, फिर आता है चिंतामणि, फिर आता है बिहारी, फिर आते हैं पद्माकर। ठीक है, तो डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है। भारत भारती किसकी रचना है? तो भारत भारती जो है ए मैथिली शरण गुप्त की रचना है, बी दिनकर जी की है, सी हरिऔध की है, डी निराला जी की है। तो भारत भारती जो है वो मैथिली शरण गुप्त की रचना मानी गई है। भारत भारती जो है 1912 में रचित है। ठीक है, भारत भारती, इसके लिए जो है मैथिली शरण गुप्त को राष्ट्रकवि भी कहा गया है। राष्ट्रकवि की उपाधि दी गई, किसने दी? महात्मा गांधी जी ने। महात्मा गांधी जी ने गुप्त को उपाधि दी। ठीक है, किसकी? राष्ट्रकवि की। किस पर? भारत भारती पर। समय क्या था? 1912। और रचना किन की है? मैथिली शरण गुप्त की। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। इन काव्य पंक्तियों को उनके काव्य के साथ सुमेलित कीजिए। ठीक है, तो कौन सी है वो? देखिए ए में हमारे पास है, सॉरी, अति सुदोसने को मार्ग है, बी साजी तुरंग वीर रंग तुरंग चड्डी गुलगुली गिल गलीचा गुलजन है, आगे के कवि रिजे तो कविताएं ना तो राधिका कनाई सुमरण को बहानो है। तो ये हमने क्या करना है, सूची वन को सूची द्वितीय के साथ जो है उसको सुमेलित करना है। ये पंक्तियां किनकी है ये बतलाना है हमें। तो जो ये पंक्तियां हैं तो ये साथियों पंक्तियां अति सुदोसने को मार्ग है, ये किसकी पंक्ति है? घनानंद की। तो हमारे पास आ जाएगा घनानंद जी। साजी तुरंग वीर रंग में तुरंग चढ़ी, यह पंक्ति किसकी है? ये भूषण जी की है। गुलगुली गुल गिल में गलीचा गुंजन है, तो ये पंक्ति किसकी है? ये पद्माकर जी की है। तो आगे कवि रिजे तो कविताएं राधिका सुमरण को बहानो है, तो ये पंक्ति किसकी है? तो ये है हमारे पास भिखारी दास की। तो डी ऑप्शन यहाँ पर आ जाएगा। तो इस हिसाब से हमारा जो बन रहा है साथियों वो बन रहा है डी ऑप्शन।
ठीक है, डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तुलसी की भक्ति का स्वरूप क्या था? तो तुलसी की भक्ति हमने जाननी थी किस प्रकार की थी। तो तुलसीदास की जो भक्ति थी वो किस प्रकार की मानी गई है? ए दास्य भाव की थी, बी वत्सल्य भाव की थी, सी सख्य भाव की थी, डी मातृभाव की थी। तो तुलसी की जो भक्ति का स्वरूप था वो था दास्य भाव। ठीक है, तुलसी की भक्ति का स्वरूप क्या था? दास्य भाव। और ये जो दो है हमारे पास, वात्सल्य और सख्य, ठीक है, वात्सल्य और सख्य जो है वो सूरदास में मिलता है हमें। ठीक है, वात्सल्य रूप और सख्य रूप जो है हमें सूरदास में मिलता है, परंतु तुलसीदास की भक्ति का स्वरूप क्या था? दास्य। तो इस हिसाब से हमारा जो साथियों राइट आंसर हो रहा है वो ए ऑप्शन है, दास्य। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तुलसी का जो भक्ति का स्वरूप क्या था? दास्य। ठीक है, तो इसी के साथ साथियों आप आ, क्या कर सकते हैं कि अगर मा, आपने Master Cadre है एसएस और जो लेक्चरार की जो पोस्टें हमारे अभी पब्लिक डोमेन में है 142 जो जॉब है लेक्चरार की, उसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि लाइव और रिकॉर्डेड क्लासें हैं, टॉपिक वाइज थ्योरी भी आपको अवेलेबल करवाई जाएगी। ठीक है, टॉपिक वाइज एमसीक्यू भी आपके आपके लिए उपलब्ध होंगे, पीडीएफ नोट्स के रूप में भी आपसे जो है आपको जो है मटेरियल दिया जाएगा। ठीक है, इसके अलावा सेम पोजीशन जो है जो ये पोल्ट्री के लिए जो 72 और बहत्तर के करीब जॉब्स हैं उनके लेक्चरार के लिए, उसके लिए भी लाइव एंड रिकॉर्डेड क्लासें हैं, टॉपिक वाइज थ्योरी है, एमसीक्यू है, पीडीएफ नोट्स हैं। ठीक है, अगर आप हमसे जो ये ऑनलाइन कोचिंग लेना चाहते हैं तो आप इन नंबरों के माध्यम से आप हमें जो है संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा आप एक काम और कर सकते हो, आप अगर फ्री डेमो अगर आप देखना चाहते हैं तो आपने क्या करना है, आसान सा काम है कि आपने TET BUZZER ऐप को जो है गूगल प्ले स्टोर से ना इंस्टॉल करना है। ठीक है, आपने क्या करना है, आपने आपने डेमो देखने के लिए TET BUZZER ऐप को जो है गूगल प्ले स्टोर से आपने क्या करना है, इंस्टॉल करना है। ठीक है, तो इसके अलावा आर्ट एंड क्राफ्ट जो है अभी 250 पोस्टें जो हैं पब्लिक डोमेन में है, उसमें भी आपने क्या करना है, TET BUZZER Academy जो है आपने जो नंबरों के माध्यम से हमें जो है मैसेज करना है। इसी हिसाब से आपने क्या करना है, आर्ट एंड क्राफ्ट जो है उसके लिए आपने जो लाइव रिकॉर्डिंग क्लासें होंगी, टॉपिक वाइज आपको थ्योरी भी अवेलेबल करवाई जाएगी, टॉपिक वाइज आपको जो है एमसीक्यू भी जो है आपको उपलब्ध करवाए जाएंगे और आपको जो है पीडीएफ के रूप में जो आपको नोट्स भी देखने को मिल देंगे। ठीक है, तो आपने करना क्या है, आपने इन नंबरों के माध्यम से हमें जो है संपर्क करना है। ठीक है, इसके अलावा जो है हमारे पास जो थर्टीन नंबर क्वेश्चन है, ठीक है, वो ये है कि अब लो नसाणी अब ना नसे हो पद के रचयिता कौन है? तो अब ला नसेणी अब ना नसे हो के जो पद के रचयिता हैं वो तुलसीदास माने गए हैं। तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है साथियों, तुलसीदास। तुलसीदास जो है उनका जन्म जो है उन सॉरी 1532 में हुआ, ठीक है। तुलसीदास का जन्म 1532 में हुआ। इनकी बहुत ही प्रमुख रचना है, महाकाव्य है रामचरितमानस, जो कि सात कांडों में है। रामचरितमानस जो है वो सात कांडों में पाई जाती है, ठीक है। इनके अलावा इनकी है कवितावली, गीतावली, दोहावली, बहुत सी रचनाएं इनकी है। कभी तकरीबन जो है बारह का रचनाएं इनकी मानी जाती हैं, ठीक है। अन्य अन्य विद्वानों ने इनकी अलग अलग जो है इनकी रचनाएं मानी हैं, ठीक है। तो रामचरितमानस में सात कांड है, इनकी महाकाव्य है रामचरितमानस, इनका फेमस काफी, ठीक है। उसके अलावा तुलसीदास का जन्म पंद्रह सौ बत्तीस में हुआ, लेकिन ये जो पंक्ति है अब ल न से हो अब न से हो, ये तुलसीदास की पंक्ति मानी जाती है। निम्नलिखित में से कौन सी रचना चिंतामणि की है? यानी कि इनमें से हमने ये बताना है कि चिंतामणि की रचना कौन सी मानी जाती है। ए अलंकार प्रकाश, बी रसरास रसराज, सी कवि कल्पतरु, काव्य निर्णय, डी। तो निम्नलिखित में से चिंतामणि की जो रचना मानी गई है साथियों, ठीक है, चिंतामणि की रचना है कवि कुल कल्पतरु, ठीक है। चिंतामणि की कौन सी रचना है? कवि कुल कल्पतरु। तो सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, कवि कुल कल्पतरु, सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित निर्गुण कवियों का सही काल क्रम कौन सा है? तो A Dadu Kabirdas, B Sundardas, C Malukdas, B में हमारे पास मलूकदास, सुंदरदास, कबीरदास, सी सुंदरदास, मलूकदास, दा, दादू और कबीर, और डी में है कबीरदास, दादू, मलूकदास और सुंदरदास। तो इनका जो सही अनुक्रम है साथियों वो है डी हमारे पास है कबीरदास, फिर हुए दादू, मलूकदास और फिर सुंदरदास, ठीक है। पंत जी की ग्राम्य कृति संबंध है। अब पंत जी की जो ग्राम्य कह सकते हैं हम कृति है, तो उन पर किस पर संबंध में है वो? ए ग्रामीण परिवेश से, बी प्रगति दृष्टि से, सी कल्पना लोक से, या डी नई कविता से। तो किससे संबंधित है ये? ग्रामीण परिवेश से। पंत जी की जो ग्राम्य कृति है वो ग्रामीण परिवेश से अपना संबंध रखती है। सुमित्रा नंदन पंत इनका पूरा नाम है जी पंत जी का, सुमित्रा नंदन पंत, ठीक है, सुमित्रा नंदन पंत। पंत निराला, जयशंकर प्रसाद और महादेवी वर्मा जो हैं ये छायावाद के कवि हैं।
ठीक है, ये छायावाद के कवि है सुमित्रा नंदन पंत जी, और इनके अलावा जयशंकर प्रसाद हैं, निराला जी हैं, और जो है महादेवी वर्मा जी भी परिगणित की जाती है। ठीक है, ग्रामीण प्रवेश से है ये ए। स्वामी अगरदास का संबंध किस भक्ति शाखा से है? स्वामी जो अगरदास हैं उनका संबंध किस भक्ति शाखा से? ए ज्ञान मार्गी शाखा से, बी राम भक्ति शाखा से, सी प्रेम मार्गी शाखा से, या डी कृष्ण भक्ति शाखा से। तो स्वामी अगरदास का संबंध किससे माना जाता है? तो स्वामी अगरदास का संबंध जो माना जाता है वो राम भक्ति काव्य शाखा से माना जाता है। ठीक है, रीति मुक्त कवि नहीं है। अब इनमें से हमने ये बताना है कि कौन सा जो है वो रीति मुक्त कवि नहीं माना जाता। A Ghananand, B Bodha, C Jaswant Singh, D Thakur. तो जो कह लीजिए आप रीति मुक्त नहीं है, तो पहले तो हम ये देखते हैं कि रीति मुक्त कौन से हैं। ए घनानंद, वो भी रीति मुक्त है, बी बोधा, वो भी रीति मुक्त है, सी और सॉरी डी ठाकुर, ये भी जो है रीति मुक्त है। तो बचा ऑप्शन हमारे पास सी, तो जसवंत सिंह जो है हमारा राइट आंसर है कि रीति मुक्त कवि नहीं है, तो जसवंत सिंह नहीं है। ये तीनों के तीनों जो कवि हैं ये क्या है, ये माने जाते हैं रीति मुक्त। घनानंद जो है ये प्रेम के पीर कवि भी कहा जाता है, प्रेम के पीर। ठीक है, तो ये जो तीन कवि हैं ये रीति मुक्त है, लेकिन जसवंत सिंह जो है वो क्या है, रीति मुक्त नहीं है। अंग्रेजों में जिसे रोमांटिसिज्म कहते हैं हिंदी में उसे क्या कहते हैं? तो अंग्रेजों में जिसे रोमांटिसिज्म कहते हैं हिंदी में उसे क्या कहते हैं? ए प्रयोगवाद, बी प्रगतिवाद, सी छायावाद और डी प्रतीकवाद। तो उसे क्या कहा जाता है? छायावाद। ठीक है, छायावाद के प्रवर्तक कौन है? जयशंकर प्रसाद। छायावाद के प्रवर्तक है जयशंकर प्रसाद। इसके अलावा सुमित्रा नंदन पंत और निराला, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, ठीक है, और महादेवी वर्मा, ये जो है छायावाद के आधार स्तंभ हैं।
ठीक है, ये चार जो है छायावाद के आधार स्तंभ जो है माने जाते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हिंदी नई चाल में ढली यह कथन आधुनिक काल के साहित्यकार का है, तो किसका है ये? A Pratap Narayan, B Harivansh Rai Bachchan, C Maithili Sharan Gupt या डी भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो हिंदी नई चाल में ढली ये किसने कहा था? भारतेंदु जी ने। तो डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है। भारतेंदु जी ने कहा हिंदी नई चाल में ढली, तो भारतेंदु जी ने कहा, और कब कहा? काल चक्कर में पुस्तक में कहा, अपनी काल चक्कर पुस्तक सी उसमें कहा, 1873 में कहा। कब कहा? काल चक्कर पुस्तक में कहा, तो 1873 में कहा कि हिंदी जो है नई चाल में ढली। तो डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है साथियों। इनमें से कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है? अब हमने देखना है जो भक्ति काल के में राम काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि तुलसीदास जी जो हैं उनकी कुछ कविताएं हैं, हमारे उनकी रचनाएं हैं, इनमें से हमने ये बताना है कि कौन सी रचना उनकी नहीं है। रामचरितमानस ये तो तुलसीदास की है जी। बी कवितावली ये भी तुलसीदास द्वारा रचित है। सी गीतावली ये भी तुलसीदास द्वारा रचित है। तो ऑप्शन हमारे पास एक ही बची है, वो बची है डी ऑप्शन साकेत। साकेत जो है ये किसकी रचना है? तो ये साकेत जो है मैथिली शरण गुप्त की रचना है। ठीक है, मैथिली शरण गुप्त की रचना है। और साकेत में क्या है? तो साकेत में क्या है? उर्मिला का विरण वर्ण है, उर्मिला का वर्णन किया गया है। ठीक है, आते हैं रामचरितमानस पर, तुलसीदास की है, ठीक है, तुलसीदास की है और अवधी भाषा में है। कवितावली ये ब्रज भाषा में है। गीतावली ये भी ब्रज भाषा में है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इनमें से किस कवि ने लक्षण ग्रंथ नहीं लिखे? यानी कि वो कौन सा कवि है जिन्होंने लक्षण ग्रंथों का प्रयोग नहीं किया या नहीं लिखे? ए देव, इसको देवदत्त भी बोलते हैं, B Padmakar, C Bhushan, D Bihari. तो किसने जो है लक्षण ग्रंथ नहीं लिखे वह कौन सा है? तो वह है बिहारी। ठीक है, वो है बिहारी। बिहारी ने बिहारी सतसई लिखी।
बिहारी जो है वो रीति मुक्त रीति मुक्त काव्य धारा से है, ठीक है। हृदय का मधुभार काव्य रचना किसकी है? तो ये अब हमने बताना है कि जो हृदय का मधुभार है वो काव्य रचना किसकी है? A Shukla, B Prasad, C Pant, D Nirala. तो हृदय की मधुभार काव्य रचना किसकी है? तो हृदय का मधुभार जो है वो शुक्ल की रचना मानी गई है, ठीक है। आचार्य शुक्ल की रचना मानी गई है। शुक्ल जी का, आचार्य शुक्ल का जो जन्म है वो अठारह सौ चौरासी में हुआ, ठीक है। अठारह सौ चौरासी में शुक्ल जी का जन्म हुआ। इनका चिंतामणि काफी फेमस है, निबंध संग्रह है चिंतामणि, ठीक है। तो इसके अलावा शुक्ल जी जो हैं वो काफ़ी हिंदी साहित्य में अपनी मान्यताएं रखते हैं, क्योंकि इनकी जो परिभाषाएं हैं, इनकी जो पंक्तियां हैं, काफ़ी बार जो है एग्जाम में पूछी जाती है, ठीक है। तो हिंदी साहित्य में शुक्ल जी अपना अग्रणी स्थान रखते हैं। कृष्ण काव्य के प्रमुख कवि कौन माने जाते हैं? कृष्ण काव्य के प्रमुख कवि कौन है? ठीक है, तो ए रहीम, ठीक है, B Tulsidas, C Surdas, D Acharya Shukla. तो कृष्ण काव्य के जो प्रमुख कवि हैं, भक्ति काल में हमने देखा था कि जब हमने भक्ति काल का अध्ययन किया तो कृष्ण काव्य के जो मूल कवि माने गए, जो प्रमुख कवि माने गए, वो थे सूरदास जी, ठीक है। सूरदास जी जो हैं, सूरदास जी का जो जन्म वो 1478 में हुआ। इन्होंने सूर सागर, ठीक है, ठीक है, सूर सागर साहित्य लहरी, ठीक है, साहित्य लहरी, सूर सारावली, ठीक है, ये आदि प्रकार की रचनाएं की इन्होंने, ठीक है, आदि रचनाएं की। सूरदास जी जो थे पहले दास्य भाव से लिखते थे, बाद में वो है वत्सल्य भाव से, सख्या भाव से लिखने लग गए थे, ठीक है। तो ये था कृष्ण काव्य के प्रमुख कवि सूरदास जी। तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल राइट आंसर है जी। निराला का जन्म कहाँ हुआ? तो निराला का जन्म कहाँ हुआ? उत्तर प्रदेश में हुआ, उड़ीसा में हुआ, बंगाल में हुआ और बिहार में हुआ। तो जो निराला जी हैं उनका जन्म कहाँ हुआ था? बंगाल में हुआ था। इनका पूरा नाम क्या है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जो है इनको माना जाता है, ठीक है। तो ये छायावाद के कवि हैं, ये छायावाद के कवि हैं, ठीक है, निराला जी। तो ये <clears throat> छायावाद के कवि माने जाते हैं, ठीक है। तो साथियों आप जो है इन लेक्चर को बड़े ही ध्यान से देखिएगा। साथ ही साथ जो है आप अगर घर बैठे ही हमसे ऑनलाइन कोचिंग लेना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन कोचिंग लेने के लिए आप जो है हम इन नंबरों पर हमें जो है संपर्क कर सकते हैं। साथ ही साथ आप क्या कर सकते हैं कि आप हमारे फ्री व्हाट्सएप ग्रुप का हिस्सा बन सकते हैं बड़े ही आसानी के साथ। करना क्या है, आपको अपना नेम, पेपर, जिस पेपर की भी आप जो है हमसे ऑनलाइन कोचिंग लेना चाहते हैं, सिटी या सिटी या गांव या विलेज, जिस गांव से आप जो है संपर्क रखते हैं, जहां से आप रहने वाले हैं, चाहे वो गांव ही क्यों ना हो, ठीक है, मेल या फीमेल, ये सब आपने टाइप करना है। उसके बाद टाइप करके आपने जो है इन नंबरों से हमें मैसेज कर देना है, ठीक है। आपने ये आसान सा काम करना है, ठीक है। उसके अलावा जो है आप हमें जो है टेलीग्रुप जो चैनल है उस पर भी आप जो है हमें क्या ज्वाइन कर सकते हैं। आप आप इंस्टाग्राम पर भी आप हमसे फॉलो हम फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। फेसबुक के माध्यम से लाइक और शेयर आप कर सकते हैं, ठीक है। इसके साथ ही आप जो है लाइक करें, सब्सक्राइब करें इसको, ठीक है। तो आपने वही प्रोसीजर आपने फिर से करना है, आपको यही दिखाई दे रहा है। किसी भी अगर आपने कोचिंग, किसी भी प्रकार की आपने कोचिंग लेनी है तो आपने वही प्रोसीजर आपने अपना अपनाना है, ठीक है। तो इसी के साथ जो है ये जो लेक्चर है अब ये समाप्त होता है, ठीक है। आज हमने जाने बहुत ही हिंदी साहित्य के भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल, ठीक है। तो इन चार कालों से हमने जो है आज हमने महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में विचार विमर्श किया। आ, हो सकता है आपको इसी प्रकार के क्वेश्चन जो है आगामी Master Cadre या अन्य परीक्षाओं में भी देखने को मिले, ठीक है। तो आप जो है इनको बड़े ही ध्यान से देखा करें। इससे क्या होता है कि आप अपनी थ्योरी तो करते ही करते हैं, साथ में आपका जो है अच्छी तरह से आपकी तैयारी भी हो जाती है। अब इन क्वेश्चनों को देखने पर आपकी तैयारी भी अच्छी हो जाती है, क्योंकि ये क्वेश्चन जो होते हैं काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं, ठीक है। तो आप इनको बड़े ध्यान से देखें, ठीक है। तो इसी के साथ मैं अब आपसे आज्ञा चाहूँगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है, कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ, ठीक है। तो धन्यवाद।